आज हम इस वीडियो में जानेंगे इंडियन पोस्ट ऑफिस ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। इसमें आप कैसे आवेदन करेंगे इसके बारे में हम आपको सारा प्रोसेस दिखाने वाले हैं। ये फॉर्म इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से एक्टिवेट किया गया, जिसमें आपको ग्रामीण डाक सेवक यानी कि जीडीएस की पोस्ट मिल जाएगा। चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस के पदों पर ये वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया, जिसमें सैलरी बारह हज़ार से स्टार्टिंग रहेगा और उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपीज़ आपका पेमेंट सैलरी लास्ट तक मिलेगा। ऑनलाइन आपको इस फॉर्म को अप्लाई करना है ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके। फिलहाल ये है ऑफिशियल वेबसाइट, इस पर विजिट करके आप सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, इसके बाद आप लॉगिन करके फॉर्म को कंप्लीट अप्लाई करेंगे। तो सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। वैकेंसी के बारे में पहले कंप्लीट जानकारी हम डिस्कस करते हैं। फॉर्म 15 जुलाई 2024 से अप्लाई होना स्टार्ट हुआ। इसकी लास्ट डेट 5 अगस्त 2024 है। इसी डेट तक आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। इसमें कोई भी गलती हो जाता है तो उसे आप चेंज कर सकते हैं। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए सौ रुपीज़ पेमेंट करना है। अदर किसी भी कैंडिडेट के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। महिला चाहे किसी भी कैटेगरी में आते हैं उनको एप्लीकेशन फ़ी नहीं पेमेंट करना पड़ेगा। एज लिमिट 18 से 40 वर्ष की उम्र मांगी गई है इस फॉर्म को फिल करने के लिए। किस कैटेगरी में कितना कितना पोस्ट है यहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगा, तो आप इसमें एक बार चेक कर सकते हैं। जीडीएस में सभी स्टेट के लिए वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। आपके स्टेट में कितना पोस्ट है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो सारा यहाँ पे स्टेट और लैंग्वेज मेंशन की गई है। जिस एरिया के लिए फॉर्म फिल करेंगे उस एरिया का लैंग्वेज आपको आना चाहिए। इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपके पास मैक्सिमम टेंथ की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। आपके दसवीं के क्वालिफिकेशन में मैथ सब्जेक्ट होनी चाहिए और इंग्लिश सब्जेक्ट अनिवार्य रूप से होनी चाहिए। इसमें सीबीएसई बोर्ड और यूपी बोर्ड दोनों के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम फॉर्म फिल करने का जो प्रोसेस है उसके बारे में जानते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस जो होता है इसमें मेरिट लिस्ट पे आपका सिलेक्शन होगा, इसमें एग्जाम नहीं लिया जाता है। तो चलिए फॉर्म फिल करने का जो प्रोसेस है वो देखते हैं। सबसे पहले आपको इंडियन पोस्ट ऑफिस के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना है। आपको ऊपर यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है स्टेज फर्स्ट यानी कि रजिस्ट्रेशन। ये लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है। क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर विजिट कर जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ रजिस्टर्ड के ऑप्शन को क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन स्लिप ओपन हो जाती है। सबसे पहले इसमें आपको अपना पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है और उसके बाद यहाँ वैलिडेट मोबाइल नंबर के ऑप्शन को क्लिक करना है। वैलिडेट के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद मोबाइल नंबर पर आपको मैसेज मिलेगा वेरिफिकेशन के लिए। आपको यहाँ ओके के ऑप्शन को क्लिक करनी है। इसके बाद मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी आपको मिलेगा वो ओटीपी यहाँ पे आपको लिखनी है। इसके बाद सबमिट ओटीपी के बटन को क्लिक करना है। इसके बाद मोबाइल नंबर सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा। सेम इसी प्रकार आपको अपने मेल आईडी को यहाँ पे लिख के इसे भी वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद मेल आईडी भी आपका वेरीफाई हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, जो हाई स्कूल के सर्टिफिकेट में जिस प्रकार से नाम लिखा रहेगा वही लिखना है।
इसके बाद यहाँ पे पिता का नाम लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका जेंडर क्या है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद अपनी कम्युनिटी आप सेलेक्ट करेंगे, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी। इसके बाद क्वालिफिकेशन की स्टेट यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद पास होने की ईयर आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में लिखनी है एंड यहाँ सबमिट के बटन को क्लिक करना है। सबमिट के बटन पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे एक मैसेज मिल जाएगा जिसमें बताया जाएगा कि फर्स्ट स्टेज की जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ ओके के बटन को आपको क्लिक करनी है। इसके बाद आपको नीचे करनी है। यहाँ पे 12 अंक की आधार नंबर आप लिखेंगे। अगर आप फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं तो यहाँ पे आप यस करेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको बताना है कि किस प्रकार के आप विकलांग कैंडिडेट हैं। अगर आप विकलांग कैंडिडेट नहीं है तो यहाँ पे आप नो कीजिए, तो ये सारे ऑप्शंस जो है वो हाइड हो जाएगा। इसके बाद अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पे आप यस करेंगे और यहाँ पे आपको बताना है कि आपके पास एनओसी सर्टिफिकेट या एनओसी कोई आपको अवेलेबल है तो यहाँ पे यस करेंगे। यदि नहीं है तो यहाँ पे आप नो करेंगे तो ये ऑप्शंस आपके हाइड हो जाएंगे। इसके बाद आपको अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड करनी है। फोटो की जो साइज मांगी गई है 50 के बी की, 200 DPI में होनी चाहिए, जिसकी डायमेंशन 200 से 230 पिक्सल की होनी चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करनी है। और सिग्नेचर 20 के बी की होनी चाहिए, 200 DPI में होनी चाहिए, 140 से 160 पिक्सल की होनी चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में। अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पे बटन मिल जाती है चूज फाइल का, आपको इस पर क्लिक करनी है। जहाँ पे भी आप अपना फोटोग्राफ रखें आपको वहाँ पे जानी है। अपने फोटो को सिलेक्ट कीजिए, इसके बाद ओपन के बटन को क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपका फोटो यहाँ पे प्रॉपर ऐड हो जाएगा। इसके बाद आप अपने सिग्नेचर को भी सेम प्रोसेस करके अपलोड कर लेनी है। आपको यहाँ पे लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। फिलहाल हम यहाँ पे दो लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं, हिंदी और इंग्लिश। आपको अगर ज़्यादा आती है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सबमिट के ऑप्शन को क्लिक कीजिए। ये प्रीव्यू इन्फॉर्मेशन डिटेल्स दिखाया जाता है। जितना आपने फॉर्म में सबमिट किया है डिटेल्स वो आपको यहाँ पे डाटा दिखाया जाता है। अगर कोई भी डाटा गलत है तो यहाँ आप कैंसिल के ऑप्शन को क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। सारे ऑप्शन सही है तो यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन मिल जाती है, आपको इसे एक्सेप्ट करनी है एंड then यहाँ सबमिट के बटन को क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर मिल जाएगा, ये कहीं नोट कर लीजिए या आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पे बटन मिलता है कंटिन्यू टू अप्लाई, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्किल सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, किस सर्किल के लिए आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं। यहाँ पे हम यूपी के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं। सर्किल को सिलेक्ट करने के बाद सबमिट के बटन को क्लिक कीजिए। अगर आप जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो आपको पहले फी पेमेंट करना पड़ेगा, इसके बाद ये सारा प्रोसेस आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। ये फॉर्म मैं एससी के लिए सबमिट कर रहा हूँ, इसलिए फी का ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो जैसे आप सबमिट करते हैं गाइस तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, आपको यहाँ ओके के बटन को क्लिक करना है और इसके बाद आपको वो ओटीपी यहाँ पे वेरीफाई करना है। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड मिल जाता है, आपको इस बॉक्स में मेंशन कर लेनी है एंड यहाँ नेक्स्ट का बटन मिल जाता है, आपको इस बटन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार से आपका डिटेल्स दिखाया जाएगा। यहाँ पे आपको अपना कंप्लीट एड्रेस मेंशन करनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक बॉक्स मिलता है, अगर आप सेम पते पर रहते हैं तो यहाँ आप इस बॉक्स को एक्सेप्ट कीजिए, सारा एड्रेस आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा कॉपी होके।
यदि आप किसी और पते पर रहते हैं तो आप इस चेक बॉक्स को हटाकर मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद हाई स्कूल की डिटेल्स मेंशन करनी है। यहाँ पे बोर्ड का नाम आप मेंशन करेंगे, किस बोर्ड से आप क्वालिफाइड किए हैं। यहाँ पे रिजल्ट टाइप आपको सिलेक्ट करनी है। इसके बाद हाई स्कूल में जितने सब्जेक्ट होते हैं वो सब्जेक्ट को एक एक करके आप मेंशन करेंगे और कितना नंबर पाए हैं वो यहाँ पे आप लिखेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे एक एक करके मेंशन कर लेते हैं। सबसे पहले हिंदी को यहाँ पे लिखते हैं। सौ में से हिंदी में आप कितना नंबर पाए हैं वो यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद सेकंड जो भी आपका क्वालिफिकेशन है वो इसमें आप सेलेक्ट कर लेंगे और उसका यहाँ पे आप नंबर लिख लेंगे। तो चलिए एक एक करके जितने भी सब्जेक्ट होते हैं हाई स्कूल में हम एक एक करके मेंशन कर लेते हैं। इसके बाद इस बॉक्स को आप रहने दीजिए। यदि एडिशनल कोई इंग्लिश मैथ सब्जेक्ट है तो वो आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे खाली छोड़ दीजिए। अगर आपने सीजीपीए के द्वारा क्वालिफाइड किया तो यहाँ पे सीजीपीए की डिटेल्स आप मेंशन कर सकते हैं। अगर आपने इसके द्वारा नहीं क्वालिफाइड किया तो इसे रहने दीजिए। यहाँ सेव एंड कंटिन्यू के बटन को क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको प्रेफरेंस सेलेक्ट करना है। सबसे पहले यहाँ पे आप अपना डिवीज़न सेलेक्ट करेंगे, किस डिवीज़न के लिए आप फॉर्म को फिल करना चाहते हैं। जैसे ही आप डिवीज़न सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे प्रेफरेंस सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। अपने हिसाब से इसमें आप एक दो तीन चार करके प्रेफरेंस को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो फिलहाल हम सीरियल वाइज इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। चाहे तो आप ऊपर नीचे भी, जैसे यहाँ पे छः हो गया, यहाँ पे पाँच हो गया, यहाँ पे आठ हो गया, यहाँ पे सात हो गया, अपने हिसाब से इसमें आप प्रेफरेंस को ऐड कर सकते हैं। जितना इसमें प्रेफरेंस दिया रहेगा, अपने प्रेफरेंस को सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आ जानी है, इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करनी है। यहाँ आप सेव एंड प्रोसीड के ऑप्शन को क्लिक करेंगे। अगर आपको प्रेफरेंस चेंज करनी होगी तो आप यहाँ डिवीज़न को चेंज कर सकते हैं, प्रेफरेंस दूसरा आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको प्रेफरेंस सही है, जिस एरिया में आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं उस एरिया का प्रेफरेंस सेलेक्ट करना चाहते हो, सेलेक्ट करने के बाद अपने प्रेफरेंस को लिखने के बाद सबमिट कीजिए। सबमिट करते ही आपकी जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। यहाँ पे आपको मैसेज भी दिखाया जाएगा। यहाँ ओके के बटन को आप क्लिक कीजिए। इसके बाद आपका जो फॉर्म का प्रीव्यू है या आपका फॉर्म का जो पीडीएफ है वो आपको दिखाया जाएगा। आप प्रिंट आउट ले सकते हैं, चाहे तो आप पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं, इनकेस भविष्य में कोई दिक्कत हो तो आप चेक कर सकें। मैंने आपको पहले ही बताया है कि अगर आप जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट होते हैं तो आपको पहले इस फॉर्म की फ़ी पेमेंट करनी है। फ़ी पेमेंट होने के बाद आप लॉगिन करके आवेदन फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो ये फिलहाल हमारा जो फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। कैसे फॉर्म फिल किया जाएगा मैंने आपको सारा प्रोसेस में दिखा दिया। वीडियो गाइस अगर आप लोगों को पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओके गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।